हेलो दोस्तों सभी को मेरा राधे राधे तो आज से मैं आप लोगों को राकेश यादों की बुक पढ़ाऊंगी और उसका एक एक कोईस्टन सालू कराऊंगी चैप्टर का नाम है लाभ और हानी तो चलिए देखते हैं पहला कोईस्टन 36 किताबों की लागत मूली 30 किताबों के विक्रे मूली के बराबर है पहले कोई भी बस तो खरी दी जाती है फिर बेची जाती है तो खरी दो फिर बेचो 36 किताबे खरी दी गए और 30 किताबे बेची गए लाभ प्रतिसक निकालना है लाग निकालने के लिए हमेशा माइनस किया जाता है लाग प्रतिसत बराबर 36 माइनस 30 बटे ये किनारे बाड़ी संध्या नीचे लिखेंगे बटे 30 गुड़े 100 लाग प्रतिसत है इसलिए 100 से यहां गुड़ा होगा तो 36 में से 30 हताएंगे तो 6 आ जाएगा बटे 30 गुड़े 100 6 एके 6 छे पंचे 30 5 एके 5 पांदूनी 10 आ गया 20 बटन पंद्रा बस्तुओं का लागत मूले 10 बस्तुओं के विक्रय मूले के बराबर है तो लाग प्रतिसत बताएगे चलिए इसको दूसरे मेटर से देखते हैं पंद्रा बस्तुओं का लागत मूले लागत मूले हमेशा क्रे मूले होता है तो क्रे मूले बराबर 10 बस्तुओं के विक्रय मूले के बराबर है कोईश्चन में जैसे जैसे बोला है वैसे वैसे किये है तो क्रे मूले तो यहीं रहेगा क्रे मूले बटे विक्रय मूले नीचे आएगा बिक्रे मूले एकवर डू 10 यह क्रे मूले पास 15 है तो 15 10 के नीचे आएगी संख्रा 5 दूनी 10 पांतियाए 15 दो बटे 3 तो क्रे मूले दो आगिया बिक्रे मूले 3 तो खरीदे थे 2 रूपए का बेच दिये 3 रूपए जै कितने रूपए का लाप हुआ एक रूपए का लाप हुआ लाप प्रतिसत बराबर लाप बटे क्रे मूले गुड़े 100 लाप प्रतिसत या हाली प्रतिसत हमेशा क्रे मूले पार ही निकालते हैं और यहाँ पे प्रतिसत है इसलिए 100 से गुड़ा करा दिये कितने का लाप हुआ दो रूपय का खरीदे थे, तीन रूपय का बेश दिये, एक रूपय का लाग हुआ, एक बटे क्रैमोली, क्रैमोली कितना है, दो है, बटे दो, बुणे सो, दो एक के दो, दो पंचे दस, आ गया 50 पर्चाइस पूश्चा है, पांच बस्तूओं का भिक्रैमोले, तीन प्रतिसत या हानी प्रतिसत बताईए पहले क्या होता था खरीदो फिर बेचो खरीदो फिर बेचो पाच बस्तुओं का बिक्रे मूले जहां पे बिक्रे मूले होगा बेचों में हम पाच लिखेंगे फिर तीन बस्तुओं का बिक्रे मूले बोल रहा है 3 हम यहां लिखेंगे तो लाग प्रतिसर बराबर 3 माइनस 5 5 माइनस 3 नहीं करेंगे 3 माइनस 5 करेंगे और ये किनारे वाला मीचे लिखेंगे गुडे 100 तो 3 में से 5 जाएगा ले 5 में से 3 घंटाएंगे माइनस 2 आएगा क्योंकि बड़ी संख्या है बड़ी संख्या कि आगे माइनस है तो माइनस लिखेंगे बटे 5 गुडे 100 5 एके 5, 5 गूनी 10 माइनस 40 माइनस 40 आया तो क्या हुआ? हानी हुआ ये हानी प्रतिसर खुआ अगला कोईस्चन देखते हैं 3 खिलोने को चार खिलोनों के लागत मूले पर बेचा जाता है तो लाव प्रतिसत बताईए फिर उस वाले खार मूले से देखें चाहाई उस वाले खार मूले से लगाएं चाहाई इस वाले खार मूले से लगाएं क्रेम मूले होता है और तीन वस्तुओं के बिक्रेम मुले पर बेचा जा रहा है तो ये बिक्रेम मुले हो जाएगा क्रेम मुले बटे बिक्रेम मुले इक्वल टू तीन और ये क्रेम मुले के पास चार है नीचे आएगा चार क्रेम मोले तीन रूपया हुआ, विक्रेम मोले चार रूपया तो तीन रूपय में खरीदा था, चार रूपय में बेच दिया कितने रूपय का लाग हुआ, एक रूपय था तो लाग प्रतिस्त बराबर लाग बटे क्रेम मोले गुड़े सो लाग कितने काम पाया? एक रुपय का क्रेम पुले कितना है? तीन रुपया गुड़े, सौ यह हो जाएगा सौ को एक से गुड़ा करेंगे सौ हो जाएगा बटे, तीन चाहिस को ऐसे ही रैंडे दीजिए चाहिस को भाग दे दीजिए 33 सही 1 बटा 3 प्रतिसत फिर चलिए अगला question देखते हैं यदि 15 मेजों की लागत मूली 20 मेजों के विक्रे मूली के बराबर है तो हाल प्रतिसत बताईए 15 मेजों की लागत मूली लागत मूली क्या है? क्रे मूली है और 20 मेजों के विक्रे मूले के बराबर है तो क्रे मूले बटे विक्रे मूले बराबर 20 और ये इसके नीचे आएगा तो 5, 24, 25, 15 चार बटे 3 क्रे मूले 4 आगया विक्रे मूले 3 आगया तो इसमें पूछ रहा हानी प्रतिसत हानी प्रतिसत खरीदा खर 4 रूपए का, बेचा 3 रूपए का कितने रूपए की हानी हुई? एक रूपए की तो हानी प्रतिसत बराबर हानी बटे क्रे मूले बुडे 100 हानी एक रूपए की हुई है और क्रेम मोले चार है, बुड़े सौब, चार एक्के चार, चार दुनियार, चार पंचे, वीज, पचीज प्रतिसत फिर अगरा question देखते हैं, यदि 18 बस्तों का लागत मोले 15 बस्तों के भी क्रेम मोले के बराबर है, तो लाब प्रतिसत बताईए 18 बस्तों का लागत मोले, यानि की क्रेम मोले, कितने बस्तों के बराबर है, 15 बस्तों के, 15 बस्तों के भी क्रेम मोले के बराबर है, तो क्रेम मोले, ऐसे ही रहेगा, और ये भी क्रेम मोले नीची आएगा, भी क्रेम मोले, एकट दू, पंदरा, ये 18 बते में आएगा, 35, 36, 18, 5 बटे 6, क्रेम मुल्ले 5 आ गया और विक्रेम मुल्ले 6 आ गया यानि कि 5 रुपए में वो खरीदा था और 6 रुपए में बेच दिया तो कितने रुपए का लाग हुआ? एक रुपए का तो लाग प्रतिसत बराबर लाग बटे क्रेम मुल्ले गुडे 100 लाग एक रुपए का हुआ है और लाग प्रतिसत निकालना है हमेशा क्रेम मुल्ले पर निकालता है क्रेम मुल्ले कितना है? 5 गुडे 100 5 एक पास 5 दूनी 10 20 प्रतिसत फिर अगला प्रतिसत लागत मोले तथा विक्रे मोले का अंपाथ पाँच अंपाथे चार है तो हारी प्रतिसद बताईए लागत मोले और विक्रे मोले अंपाथ है पाँच अंपाथे चार पाँच अंपाथे चार लागत मोले यानि की क्रे मोले है क्रेमोली कितना है? पात रूपया है और बिक्रेमोली कितना है? चार रूपया है हानी प्रतिसत निकालना है तो हानी प्रतिसत खरीजे थे पात रूपये में बेजे चार रूपये में कितने रूपए एक हानी हुई एक रूपए एक हानी प्रतिसत बराबर हानी बटे क्रेम मूले गुडे सब हानी प्रतिसत है चाहे हानी प्रतिसत होगा या लांग प्रतिसत होगा हमें इसा वो क्रेम मूले पर निकाला जाएगा तो हानी एक रूपय की हुई है और क्रे मूली कितना है पांच रूपया है गुड़े सब पांच एके पांट पांच पूनी दस बीस रूपया फिर क्वेश्चन नमबर एक एक वस्त की लागत मूले तद्धा भी क्रे मूले का अनुपास बीस हम पारते 21 हो चलिए अगला क्वेस्टन देखते हैं एक वस्त की लागत मूले तथा बिक्रे मूले का अनुपात 20 अनुपाते 21 है तो लाग प्रतिसत बताईए लागत मूले यानि की क्रेम मूले और बिक्रे मूले लागत मूले और बिक्रे मूले का अनुपात दिया है 20 अनुपात 21 तो लागत मूले कितना है? 20 रुपिया बिक्रे मूले 21 रुपिया 20 रुपे का खरीदा था और 21 रुपे का बेचा है तो लाग प्रतिसत कितने रूपय का ला हुगा? एक रूपय का ला एक रूपय का हुगा और क्राय मूले कितला है? 20 रूपया है बटे 20 गुडे 100 21 के 20, 25 के 100 5 प्रतिशन फिर अगला प्रतिशन यद किसी वस्तु का विग्राय मूले उसके लागत मूले का 8 प्रते 5 गुणा है तो लाव प्रतिशन बताईए किसी वस्तु का विग्राय मूले विग्राय मूले लागत मूले का लागत मूले का लागत मूले का और क्या लिख सकते है? क्राय मूले लिख सकते है क्राय मूले का कितना है आठ बटे पांच गुना आठ बटे पांच गुना जहां पे का रहेगा वहां पे हम गुड़े का निसान लगा देंगे किक है और यह नीचे आ जाएगी क्रे मोले बटे क्रे मोले यहां नीचे आएगा इसके लिचे क्रे मोले इक्वल टू आठ बटे पांच तो खरीदा था पांच रुपए में बेचा आठ रुपए में कितने का लाब हुआ तीम रुपए का लाख प्रतिशत बराबर तीन बटे क्रे मोली कितना है पांच है पांच गुड़े सो पांच एके पांच पांच दूनी दस बीस नियाए साथ प्रतिशत फिर अगला कोईसन पचीस वस्तुओ का लागत मोल ले चलिए अगला कोईसन देखते हैं बस्तुओ के विक्रे मोली के बराबर है तो क्रे मोल ले बटे विक्रे मोल ले बराबर वी बटे 25 पांच फोक भी पचांच चार बटे पांच तो क्रे मोली कीतना आए चार आया और विक्रे मोली पांच आया लाग प्रतिशत निकालना है लाग प्रतिशत कितने का लाज हुआ चार रुपए में खरीदा था, पाँ रुपए में बेच दिया, एक रुपए का लाभ हुआ तो लाभ बटे क्रेम हुले होता है, क्रेम हुली कितना है? चार है, गुड़े, सौ, चार एक्के का, चार दुनिया, चार पंचे, बीस, पचीस करते है हमको इतना लंबा नहीं करना है, छोटे के करना है तो हमेसा लाभ में माइनर सी करते हैं तो पतीज में से बीस घट आएंगे, तो कितना आएगा? पाँच आएगा, तो पाँच हम लिखेंगे और फिर बिक्रे मोले के पास बीस है, तो यह बीस हम यहाँ लिखेंगे और क्यों लिखेंगे? क्योंकि ये बस्तूओं की संख्या दी गई है, ना की रुपया दिया गया है इसलिए हम 20 को नीचे लिखेंगे और गुड़े 100 करेंगे 100 क्यों करेंगे? लाव प्रतिसत पूछ रहा है, प्रतिसत का मतलग ही होता है 100 तो 20 एक के 20, 25 पंचे 100 तो पास को पास से गुड़ा करेंगे 25 प्रतिसत आग्या छोटे में दी आप लोग लगा सकते हैं